नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यस बैंक के बारे में और इस वीडियो में हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि आप लोग को यस बैंक में अपने पैसे इन्वेस्ट करने चाहिए या नहीं। और आपने अगर ऑलरेडी यस बैंक में पैसे इन्वेस्ट कर रखे हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने कितने शेयर यस बैंक के होल्ड कर रखे हैं। तो अभी हम लोग बात करें यस बैंक का जो करंट प्राइस है तेरह रुपये चालीस पैसे करंट प्राइस है मार्केट बंद होने के बाद। और जो अभी इसका आज मार्केट खुला था तेरह रुपये पैंसठ पैसे पर मार्केट ये आज खुला था और आप लोग देख सकते हैं तेरह रुपये पचपन पैसे पर कल के दिन मार्केट बंद हुआ, यानी कि बढ़त के साथ मार्केट खुला और मार्केट खुलने के साथ साथ आप लोग को मार्केट में थोड़ी अच्छी तेजी भी देखने के लिए मिली थी। ये शेयर आज तेरह रुपये अस्सी पैसे तक भी आप लोग को देखने के लिए मिला था, लेकिन उसके बाद ये शेयर कहीं ना कहीं आपको आज स्ट्रगल करते हुए दिखाई दिया था। सवा दस बजे से लेकर पौने दो बजे तक इस शेयर ने बहुत स्ट्रगल करा खुद को स्टेबल रखने के लिए, लेकिन दो बजे के बाद आप लोग देख सकते हैं मार्केट में लोगों को काफ़ी बड़ी गिरावट यस बैंक में दोबारा से देखने के लिए मिली थी एज कंपेयर टू प्राइस। आप लोग अगर देख से तो तेरह रुपये साठ पैसे से मार्केट खुला था और तेरह रुपये चालीस पैसे पे मार्केट बंद हुआ। अब यहाँ से जो मंडे के दिन मार्केट खुला है, क्या टारगेट आप लोग के रह सकते हैं और क्या आप लोग करना चाहिए। तो जो लोग बताते हैं कि उनका जो काफ़ी इस, इस जो शेयर का एवरेज प्राइस है काफ़ी ज़्यादा है, थर्टी वन थर्टी टू के आसपास में, उन लोग सही समय कि अभी आप लोग इन्वेस्ट करके अपना एवरेज कम करिए और आप लोग को आने वाले टाइम में इस बैंक में प्रॉफिट मिल सकता है और अपना पैसा निकाल लीजिए, काफ़ी अच्छा रहेगा। और मैं आप लोगों को एक चीज़ क्लियर कर दूं कि आने वाले टाइम में इस शेयर के तो कोई उम्मीद मत रखिए कि आप लोग को साल के एंड तक भी इस शेयर में सौ रुपये तक भी क्रॉस करने के लिए मिलेगा, क्योंकि इतना अच्छा परफॉर्मेंस आप लोग को यस बैंक में कहीं भी देखने में लिए नहीं मिलती, ना उसके रेवेन्यू इंटरेस्ट एक्सपेंसेस में, ना उसके बैलेंस शीट में, ना उसके कैश फ्लो में। और अगर हम लोग जो सबसे बड़ी बात करें इन्वेस्टर की, कंपनी के जो प्रमोटर्स थे, प्रमोटर्स ने अपनी इन्वेस्टमेंट जो थी वो बिल्कुल जीरो कर ली। आप लोग देख सकते हैं, आप लोग दिसंबर 2019 से इन्वेस्टर ने अपना पैसा कितना ज़्यादा निकाल लिया था और जून 2020 में इन्वेस्टर की जो होल्डिंग्स है वो जीरो परसेंट हो चुकी है। लेकिन जो ऑपरेटर्स होते हैं आप लोग देख सकते हैं, ऑपरेटर्स जो दिसंबर 2020 में sixty two percent forty one percent थे, आप लोग देख सकते हैं सितंबर 2020 में, और आज आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा आप लोग को इसमें इन्वेस्टमेंट देखने के लिए मिल सकती है। पब्लिक सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा पैसा इसमें डाल रखा है पब्लिक सेक्टर ने। तो मैं आप लोगों से रिकमेंड करूँ कि आप लोग अगर इस बैंक में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप लोग अपने रिस्क पे कर सकते हैं, अपने एनालाइज करके अपने उस पर आप लोग इस बैंक में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे बैंक बेकार होते हैं, कि हो सकता है बैंक आने वाले टाइम आपको अच्छा परफॉर्मेंस रिटर्न दे सकता है, मल्टी बैगर बन सकता है। बट बस गाइस आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगा जल्दी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day, see you soon.